आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ अब क्या है हमके मैं इसे clarify करने के लिए लिख देता हूं यह आप पर टेबल है और यह आप पर टाउन है चार और जो टोटल नंबर और परसंस है टाउन में वह A में कितने है 240, B में कितने है 280, C में कितने है 260, D में कितने है आपके 320 और इसके अलावा जो है हमारे पास वो क्या है यह आप पर टेबल है उसमें name of the टाउन है A, B, C, D और number of males and females whose ages are above और 40 साल से उपर की लोग है हमारे पास given A में कितने है 50 B में कितने 70, C में कितने 110, D में कितने 120 अब क्या पूछा है find the ratio of those number of males and females whose ages are above 40 years in town A and B अब मुझे क्या निकालना है जो ratio आएगा वो क्या आएगा ratio is equal to A और B में A और B में अबब वाले लोग निकालना है मुझे तो अबब वाले तो सीधे सीधे table में हमारे पास तो यहां से आएगा आपका क्या 50 plus 70 ठीक है और हमें किसका चीए ratio आगे क्या क्या है question में those males and females whose ages are below equal to 40 years in town D तो यहां से मुझे क्या पदा चला D में कितने हैं आपके पास total है 320 blow वाले कैसे आएंगे जब total में से अबब वाले कर देंगे minus तो total में से अबब वाले minus हो जाएंगे तो और यह किसकी बात हो रही है डी की तो यहां से हमारे पास जो upon में value आएगी टोटल कितने थी 320 और इसमें से minus होगी एक ही वे आपके अबब वाले अबब वाले डी में कितने हैं 120 तो जो ratio आएगा हम पर वो क्या आएगा 120 जब मैंने इसे add करा और यहां पर जब मैंने मैंने इसे minus करा तो कितना है 200 अब मैंने इसे 40 से करा तो इसे 40 से अगा डिवाइड करों तो 43 जा एंड 45 जा तो 3 जो 5 आपका कहीं नहीं जाए एक बार option चेक करते हैं पहले में नहीं है तीसरे में नहीं है चौथे में नहीं है option number 2 में option number 2 will be your answer थेंग यू गाइड के लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज जी डाउनलोड करे डाउटने टाप या वाथसाब कीजिए अपने डाउट्स आट 400 400 पर